हाई दोस्तों आज हम अर्थ के बने थोड़ा कुछ जाने वाले हैं अर्ली टाइम साइंटिस्ट मानते थे कि अर्थ सर्कुलर पार्थ में ट्रैवल कर रही है बड़ केपलर ने कहा कि अर्थ ओवल शेप पार्थ में ट्रैवल कर रही है साइंटिस्टों ने केपलर से कहा कि प्रूव करके दिखा जब केपलर ने कहा कि अर्थ सन से दूर होगा तो टेमपरेचर डिक्रीज होगा जब अर्थ में विंटर सीजन शुरू होगा अगर अर्थ सन को नजदिक होगा तो टेमपरेचर इंक्रीज होगा मतलब अर्थ में समर सीजन शुरू होगा वैसा कहकर केपलर ने फ्रूव किया केपलर ने ये भी कहा कि महीने में अर्थ कितना भी एरिया ट्रैवल करता है अगले महीने में का एरिया भी दो भी इक्वल रहते हैं मतलब इदर टाइम पिरियड कॉंस्टेंट है कैसा हमारे को मालूम की yearly 365 days रहते हैं अर्थ के around कई स्टार्स रहते हैं ये स्टार्स डेली का एक structure बनाते हैं ये स्टार्स के नाम भी रखा गया है ये स्टार्स फिर से एही shape पे एक साल के बाद फिर आ जाते हैं इसा डेली एक structure को गिनते गिनते हुए साइन्टिस्टों ने मालूम कर लिया की yearly 365 days रहते हैं